जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। imran khan की कल pakistan में हुई गिरफ्तारी के बाद में pakistan के खास दोस्त चाइना के ऊपर भी सवाल उठ रहे हैं। imran khan के समर्थक चाइना के ऊपर भी आरोप लगा रहे हैं। क्या आरोप लगा रहे हैं, कैसे आरोप लगा रहे हैं और कैसे pakistan के इस आंतरिक मामले में चाइना दखल दे रहा है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप ये जान लीजिए कि चाइना और pakistan के रिश्ते भी अभी उतने मधुर हैं नहीं जितने होने चाहिए। सरकारें भले ही एक दूसरे के साथ काम कर रही हों, लेकिन पाकिस्तानी नागरिक जो हैं वो चीनियों को बिल्कुल पसंद नहीं कर रहे। दरअसल चीनी लोग जो pakistan में इस समय व्यापार कर रहे हैं, उन लोगों का जो व्यापार बढ़ रहा है उससे pakistan के जो लोकल लोग हैं उनका व्यापार घट रहा है। और यही एक बड़ा कारण बनता जा रहा है कि जिस तरीके से रिसोर्सेज का इस्तेमाल भी चाइना को ही किया दिया जा रहा है, उन सभी के कारण पाकिस्तानी जनता में एक बड़ा गुस्सा व्याप्त हो चुका है चाइना को लेकर। ऐसे में pakistan के प्रधानमंत्री imran khan की गिरफ्तारी के बाद देश में गृहयुद्ध जैसे भी हालात बन गए। imran khan समर्थक पूरे pakistan में इस समय प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं imran khan की पार्टी तहरीक इंसाफ के निशाने पर देश की सबसे शक्तिशाली सेना है। इमरान समर्थकों ने देश के कई हिस्सों में सेना के ठिकानों को आग के हवाले कर दिया। यही नहीं, पाकिस्तानी सेना के मुख्यालय में भी imran khan समर्थक घुस गए और उसमें तोड़फोड़ कर दी। इस विरोध को कुचलने के लिए पाकिस्तानी सेना ने रात भर जमकर फायरिंग की, जिसमें कई लोगों के हताहत होने की खबरें भी हैं। इन सबके बीच में imran khan की गिरफ्तारी को कई विश्लेषक चीन के विदेश मंत्री की यात्रा से जोड़कर भी देख रहे हैं। अब जरा ये भी समझ लेते हैं कि क्या है ये पूरा मामला, कि एक यात्रा इतनी बड़ी कैसे हो गई। दरअसल चीन के विदेश मंत्री किंग गांग अभी दो दिन पहले ही pakistan की यात्रा पर पहुंचे थे। इससे पहले pakistan के सेना प्रमुख आसिम मुनीर भी चीन के अपने पहले दौरे पर गए थे। चीनी विदेश मंत्री ने इस्लामाबाद में एक बयान दिया जिसे लेकर विवाद हो गया। किंग गांग ने कहा कि स्थिरता विकास का आधार है। एक पड़ोसी और मित्र के नाते हम पूरी ईमानदारी से आशा करते हैं कि pakistan में राजनीतिक ताकतें आम राय बनाएंगी और कंडीशन को बरकरार रखेंगी। साथ ही ज़्यादा प्रभावी तरीके से घरेलू और विदेशी चुनौतियों का समाधान भी किया जाएगा। चीन के विदेश मंत्री के इस बयान को pakistan के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप की तरह भी देखा जा रहा है। चीन के विदेश मंत्री के बाद रक्षा मंत्री भी pakistan पहुंचे थे और उन्होंने सीपीईसी में हो रही देरी पर नाखुशी जताई थी। पाकिस्तानी विश्लेषकों का कहना है कि ये चीन की नीति नहीं रही है कि वो किसी देश के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करे। उनका कहना है कि चीन अगर ऐसा बयान देता है तो ये दर्शाता है कि हमारे देश में किस तरह के तूफान का सामना किया जा रहा है। चीन के विदेश मंत्री के इस्लामाबाद से स्वदेश जाते ही pakistan में imran khan के खिलाफ एक्शन शुरू हो गया था। pakistan में अभी imran khan जहां अमेरिका के साथ रिश्ते मजबूत कर रहे हैं, तो वहीं शहबाज शरीफ सरकार और आसिम मुनीर चीन के साथ दोस्ती मजबूत कर रही है। इमरान के करीबी फवाद चौधरी ने पिछले दिनों अमेरिकी राजदूत से मुलाकात करी थी। चीन दरअसल चाहता है कि सीपीईसी योजना को आगे बढ़ाया जाए, लेकिन imran khan के टकराव की राजनीति इसके लिए रोड़ा बनी हुई है। सीपेक परियोजना को नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने ही सबसे पहले शुरू किया था। इससे पहले अमेरिकी मीडिया ने खुफिया दस्तावेजों के आधार पर खुलासा किया था कि pakistan अब चीन की ओर बढ़ेगा। खुद pakistan के विदेश राज्य मंत्री हिना रब्बानी खर ने शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात में अमेरिका की बजाय चीन के साथ बढ़ने पर जोर दिया था। इन्हीं वजहों से कई विश्लेषक imran khan की गिरफ्तारी को चीन के साथ जोड़कर भी देख रहे हैं। इस बीच अफगानिस्तान में अमेरिका के दूत रह चुके ज़लमे खलील आज़ाद ने खुलकर imran khan का समर्थन किया है। यही नहीं, अमेरिका के विदेश मंत्री ने भी मांग करी है कि संविधान के मुताबिक pakistan में कार्रवाई होनी चाहिए।
इन सब के बीच में एक बड़ा सवाल ये भी उठ रहा है कि आखिर imran khan की गिरफ्तारी जिस कादिर ट्रस्ट केस में हुई है वो क्या है। तो देखिए, imran khan को मंगलवार को गिरफ्तार कर लिया गया। उनकी गिरफ्तारी के बाद से pakistan में जिस प्रकार के प्रदर्शन हो रहे हैं वो काफ़ी बुरे हैं। इमरान को al-qadir ट्रस्ट से जुड़े भ्रष्टाचार के एक मामले में राष्ट्रीय जवाबदेह ब्यूरो ने गिरफ्तार किया है। इसके अलावा pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री और pakistan तहरीक ए इंसाफ मतलब pti के मुखिया imran khan को इस्लामाबाद हाईकोर्ट के परिसर से मंगलवार को गिरफ्तार कर लिया गया, जहां वो दो मामलों में पेश होने के लिए आए थे। बाद में इस्लामाबाद पुलिस ने आईजी अकबर नाजिर खान के हवाले से एक बयान जारी कर बताया कि इमरान को al-qadir trust case के संबंध में गिरफ्तार किया गया है। इमरान की गिरफ्तारी के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए pakistan के गृह मंत्री राणा सनाउल्लाह ने दावा किया है कि pti चीफ को al-qadir ट्रस्ट भ्रष्टाचार मामले में गिरफ्तार किया गया है। इस केस में इमरान और उनकी पत्नी बुशरा बीबी पर मनी लॉन्ड्रिंग कर प्राप्त की गई 50 अरब रुपए की राशि को वैध बताने के लिए एक रियल एस्टेट फर्म का इस्तेमाल करने का आरोप है। अब आइए जरा जान लेते हैं कि आखिर ये al-qadir ट्रस्ट केस क्या है और किस तरीके से इसमें imran khan फंसे हैं। दरअसल imran khan, उनकी पत्नी बुशरा बीबी और दूसरे pti नेता करप्शन के एक मामले में राष्ट्रीय जवाबदेही ब्यूरो की जांच का सामना कर रहे हैं। ये मामला pti सरकार और एक बिल्डर के बीच लेन देन का है, जिसने कथित तौर पर pakistan के राष्ट्रीय खजाने को 190 मिलियन पाउंड का नुकसान पहुंचाया। इमरान, बुशरा बीबी, जुल्फिकार बुखारी और बाबर अवान ने al-qadir नाम से एक ट्रस्ट बनाया, जिसका उद्देश्य पंजाब के झेलम जिले में al-qadir यूनिवर्सिटी की स्थापना करना है। ट्रस्ट के ऑफिस का पता बनी गाला इस्लामाबाद दर्ज किया गया। 2019 में बुशरा बीबी ने दान लेने के लिए एक private real estate firm Bahria Town के साथ एक ज्ञापन पर साइन किया। इस डील के तहत बहरिया टाउन ने ट्रस्ट को चार सौ अंठावन कनाल, चार मरला और अंठावन स्क्वायर फीट जमीन दान की है। pakistan के गृह मंत्री राणा सनाउल्लाह का आरोप है कि imran khan ने दान की गई जमीन में से 240 कनाल अपनी पत्नी की करीबी दोस्त फराई गोगी के नाम कर दी। इस जमीन की कीमत कम करके भी आंकी गई है और इमरान ने यूनिवर्सिटी के नाम पर अपना हिस्सा प्राप्त कर लिया। imran khan ने इस मामले को दबाने की बहुत कोशिश करी। pakistan के पूर्व वित्त मंत्री मिफ्ताह इस्माइल का आरोप है कि इमरान ने मलिक रियाज नाम के बिल्डर को 190 मिलियन पाउंड दिए थे। बाद में उन्हें ये राशि ब्रिटिश अधिकारियों को देनी पड़ी ताकि इसकी जांच की जा सके। ये पैसा pakistan के आम लोगों का था, इससे ही एक बड़ी नाराजगी है। मलिक रियाज वही बिल्डर है जिसने उस ट्रस्ट को सैकड़ों एकड़ जमीन दान की, जिसके सदस्य imran khan और बुशरा बीबी थे। 2021 में ट्रस्ट को यूनिवर्सिटी के नाम पर करोड़ रुपयों का दान मिला। जब पाकिस्तानी मीडिया ने इसका खुलासा किया कि ट्रस्ट को 180 मिलियन पाकिस्तानी रुपए प्राप्त हुए हैं, जबकि रिकॉर्ड में सिर्फ साढ़े आठ मिलियन रुपए का खर्च होना दिखाया गया है, तब ये घोटाला सामने आया था और तब से ही लगातार imran khan की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। क्या कहना है आपका इस मामले में, comment करके जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।